विष्णु प्रकाश भाई का कमेंट है, सर हम कैसे दो एम्पलीफायर को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं? सो गाइज यहाँ पर इनका कमेंट है कि दो एम्पलीफायर को आपस में Connection हम कैसे कर सकते हैं। सो इसी टॉपिक में हर हम आज बात करने वाले हैं इस वीडियो के थ्रू। जैसे कि हमारे पास छोटा मिक्सर होता है और हमारे पास दो या फिर तीन एम्पलीफायर होते हैं, तो हम कैसे Connection करेंगे ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के थ्रू। तो वीडियो का अंत तक देखते रहिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock चैनल। दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर दो एम्पलीफायर का Connection या फिर तीन एम्पलीफायर का Connection हम कैसे करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हमारे पास डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर होते हैं और हमारे पास एक छोटा सा मिक्सर होता है और हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटर भी नहीं होता है। तो हमारे पास एक छोटा सा मिक्सर ही होता है और हमें Connection करना होता है दो एम्पलीफायर या फिर तीन एम्पलीफायर का Connection करना होता है। तो हम कैसे करेंगे ये आप स्टेप बाय स्टेप देख लीजिए, वीडियो का एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा कहीं भी। तो चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर हम Connection के ऊपर। गाइस यहाँ पर पहले हम ले लेते हैं मिक्सर। जैसे कि यहाँ पर आप मिक्सर देख सकते हैं, मिक्सर से हमारा दो आउटपुट निकलता है और हमारा जो एम्पलीफायर का इनपुट होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं, दोनों एम्पलीफायर का इनपुट सेक्शन आप देख सकते हैं, या फिर तीन एम्पलीफायर भी हम ले लेते हैं। सो यहाँ पर तीनों एम्पलीफायर का यहाँ पर आप इनपुट सेक्शन देख सकते हैं और आउटपुट हमें कितना मिलता है, सिर्फ दो। अगर आपके पास छोटा मिक्सर है तो यहाँ पर सिंपली आपको दो आउटपुट ही मिलेगा। तो यहाँ पर दो आउटपुट से हमारा काम नहीं बनता है। सो गाइस यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको डेजी चेन करना होगा। जैसे कि यहाँ पर एम्पलीफायर से एम्पलीफायर को आपको कनेक्ट करना होगा। जैसे कि यहाँ पर मिक्सर से आउटपुट हमारा जो दो आउटपुट निकलता है, सिंपली यहाँ पर हम एक एम्पलीफायर में Connection कर देंगे। कैसे करेंगे, यहाँ पर आउटपुट लेंगे, एक आउटपुट लेंगे मिक्सर से और चैनल वन में इनपुट कर देंगे और दूसरा आउटपुट लेंगे और चैनल टू में इनपुट कर देंगे। एक एम्पलीफायर का Connection हमारा कंप्लीट हो जाता है। फर्स्ट हमारा काम यही होता है कि हमारा पहले एम्पलीफायर को हम Connection कर लेते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट स्टेप हमारा यही है कि पहले एम्पलीफायर को हम Connection कर लेते हैं इसी तरीके से। अब यहाँ पर दूसरा स्टेप यह है कि हमें केबल चाहिए उस टाइप के, जैसे कि आपको अगर अनबैलेंस और बैलेंस दोनों केबल अगर आपके लगते हैं, आपको एम्पलीफायर आप देखना पड़ेगा आपको कि एम्पलीफायर में आपको कैसा केबल लगता है, अनबैलेंस लगता है या फिर बैलेंस लगता है। और मिक्सर में भी आपको देखना पड़ेगा कि बैलेंस अनबैलेंस कैसा लगता है, उस टाइप का आपका मैचिंग केबल होना चाहिए, तभी आप यहाँ पर Connection कर सकते हैं। तो उसी टाइप के आप मार्केट से केबल ले लीजिए या फिर बनवा लीजिए, देन वहाँ पर आप Connection काफ़ी ईजी तरीके से कर सकते हैं। सो यहाँ पर हमारा फर्स्ट स्टेप जो है कंप्लीट हो जाता है। पहले एम्पलीफायर में हम Connection कर लेते हैं मिक्सर से और दूसरा एम्पलीफायर में हम Connection कैसे करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे जहां हमने एम्पलीफायर में इनपुट किया है उसके बगल में आपको आउटपुट सेक्शन मिल जाता है। जैसे कि आपको आपके एम्पलीफायर में लिंक लिखा होगा या फिर आउट लिखा होगा या फिर उसी टाइप से आपको देखने को मिल जाएगा। अगर नहीं भी लिखा होगा तो आपको जो है जो आपका उसके बगल में है वहीं से आपको आउटपुट सेक्शन आपको बना लेना है, वहीं से आपको दूसरे एम्पलीफायर में Connection कर देना है। आपको कैसे Connection करना है ये आप देख लीजिए ध्यान से। यहाँ पर देखिए चैनल इन और मतलब चैनल इन तो हमने कर दिया, मतलब कि इन इनपुट हमने कर दिया है, तो हमें आउटपुट की आवश्यकता है। तो यहाँ पर हम उसके बगल से ही आपको आउटपुट लेना है। यहाँ से हम आउटपुट लेंगे दूसरे एम्पलीफायर में, चैनल वन में इनपुट करेंगे और देन वहीं हम चैनल टू का जो आउटपुट रहेगा वो भी हम चैनल टू में इनपुट करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन में आप देख सकते हैं काफ़ी इजी तरीके से आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी। सो यहाँ पर हम कुछ इसी प्रकार से हमको Connection करना होगा और यहाँ पर हम दो एम्पलीफायर का Connection इजी तरीके से कर लिए हैं। तो हमारा दो दूसरा स्टेप यही है कि हम यहाँ पर जो है आउटपुट लेंगे वही एम्पलीफायर से जिसमें हमने इनपुट किया था। सो, काफ़ी इजी तरीका है। अगर आप पैरेलल Connection में नहीं चलाते हैं तो आप स्टीरियो मोड में काफ़ी इजी तरीके से आप इस टाइप का Connection कर सकते हैं। और अपना स्पीकर का आउटपुट जो भी स्पीक ऑन या फिर डायरेक्ट वायर से अगर आप लेना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट वायर से भी ले सकते हैं और बेस या फिर टॉप जैसे भी आपको चलाना है उस टाइप से आप ऑपरेट कर सकते हैं एक छोटे से मिक्सर के थ्रू। अगर आपके पास डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है तो, अगर आपके पास है तो आप काफ़ी अच्छे हैं, डिस्ट्रीब्यूटर भी आप लगा सकते हैं। अगर आपको पैरेलल मोड में चलाना है तो आप पैरेलल मोड में भी चला सकते हैं। सो गाइस यहाँ पर अगर आपको तीसरा एम्पलीफायर भी आप Connection जो, जो है आपका तीन एम्पलीफायर है और ती, तीसरा एम्पलीफायर भी आपको Connection करना है तो सिंपली इसी टाइप से आपको Connection करना है। उसी में आपको आउटपुट ले लेना है उसी बगल में और देन आपको तीसरे एम्पलीफायर में चैनल वन में इनपुट कर देना है और वहीं से आपको लेना है चैनल टू में इनपुट कर देना है। काफ़ी इजी Connection है, आपको कोई भी यहाँ पर परेशानी नहीं होगी Connection करने में। आई होप आपको वीडियो पसंद लगी होगी। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। अगर आपके पास कोई भी कमेंट हो या फिर कोई सुझाव हो या फिर कोई क्वेश्चन हो, कोई भी टॉपिक हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपके टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। आज के वीडियो में बस इतना ही था कि यहाँ पर दो एम्पलीफायर या फिर तीन एम्पलीफायर को हम Connection कैसे करेंगे, तो वीडियो में काफ़ी इजी तरीके से मैंने बताने की कोशिश करी। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।